तो फैंस आप सब कैसे हैं उम्मीदे कि आप सब अच्छे ही होंगे तो हमारे चाइनल इंडिया नमर वन टेक्निकल में आप सभी का स्वागत है तो चलिए आज मैं आप सभी के बीच जेघक्स लोड़र देखानगा और दिखानगा कोई कॉण सा इसका की इसमें सा लगता है सब आइल के बारे में बताऊंगा तो चलिए वीडियो करते हैं वीडियो पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चानल पर नहीं है तो चानल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक केजिए अच्छले वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों मसीन का ना जारा चारो तरफ से आप सभी को दिखा दे रहा हूं उसके बाद वी दिया रहता है एक 290 है त्र नमबर है यह के सआड़ है एक उस साइड भी रस्ट रेंडर से लेंडरइन हो इसका साप्टिंग हो गया लिज्व 2 जौ आगे जुभाइख छो एऊ डिफिरेंशल बोलते हैं developing pale एदर पीछिज़ ट्र्मीशन में जाता है इसका कनेक्शन ह्याय साप्टिंग रिया जो है लिकिट ओवर एह जो है इधर सामने दिख राया चक्र पलेट इसको बोलते है हैं को पकार करता है इसी से हैंवrkar लगता है तुसका है की में आपको दिखेगा इसका जो है इसका केविन के भी इडियो में बना रखा हो अपने चैनल पर मिल जाएगा इसका लिंक जो है इसका लोक हो गया, अगर इसको कहीं भी मशीन ट्रांसपर हो रही है, टेलर रोलरे पर लोडिंग करना है, तो इसको इधर खोल के इसमें फसा देना है, ताकि मशीन लोक हो जाती है, मशीन इधर-इधर कहीं नहीं गुमती है, इसके बाद जो है इसका हब बोलते हैं, कोई डि सकते हैं इस से भी डाल सकते हैं अगर इस से भी डालेंगे तो भी चला जाएगा उस साइड देखिए दोनों का कनेक्शन रहता है इस से भी डाल सकते हैं 25 लीटर तो उस साइड भी जा सकता है इसका ड्रेन करने का यहीं पर नीचे दिया हुआ है क्रावन में ड्रेन कर सकते है आयल निकाल सकते हैं, बूम सलेंडर इधर हो गया, ठीक है? यह बूम सलेंडर हो गया, अबर यह हो गया, भॉकेट खोलने बन करने के लिए सलेंडर हो गया, यह जो इसके पुरा फिचर दिख रहा है, भॉकेट टॉकेट, ठीक है? देखिए इसके बाद पीछे वाला हब हो गया इसको कोई अदमी डिस भी बोलता है कोई हब भी बोलता है इसमें भी 25 लिटर ही आयल आता है और इसको ड्रेन करने के लिए यहां से भी ड्रेन कर सकते हैं और पीछे इसमें भी दिया रहता है देखिए यह जो है इसमें भी ड्रेन कर सकते हैं तीनों का एक ही से कनेक्शन एक साइड से तीनों में डाल सकते हैं और इसका इसी में ड्रेन नोट दिया रहता है चलिए आगे इसके चलते हैं यह जो हो गया डिजल टंकी आ गया इसका जो है यहां से डिजल टंकी पूरा इसमें डीजल टंकी देया रहता है ठीक है डीजल इसमें 210 लिटर का टंकी है इसका डीजल टंकी और हड्रोलिक टंकी 210-2.0 लिटर का है डीजल टंकी भी आप सभी को दिखाऊंगा आप सब शरी कुएष्टे कि विधियो में आप सब लाश्ट तक बनने रहें п 이후 छली दिखाता हूं यह जो हो गया इसका transmission गेजा हो गया है और यह सब ट्रास्मीशन डालाता भी है और užभर एसका दूसरा जगा कोई नहीं दिया हुआ है और यह ऊगुए आपका ट्रबो हो यह जो है टर्बो हो गया इसब जो है सेलेंशर हो गया यह देख रहें सेलेंशर डिस बोलते हैं कोई आदमी जो देखी सेलेंशर है उसके बाद इंजीन ओयल फिल्टर है यह और यह हो गया डाइनॉमो जो बैटरी चार्जिंग देता है उसके बाद इधर आई है तो यह जब फेन बेल्ट हो गया देख रहें है फेन बेल्ट हो गया और इसको कोई आटेंशनर बोलता है कोई पुली बोलता है ठीक है यह देखिए इसका रेडि वाटर का टंकी दिया हुगा है पानी टंकी रेडि वाटर का ठीक है यह हो गया आपक की No देखिए इसका हंट्रोलिक फेन बैटरीईद दिखेगा देखिए outta रिखते शलगा है इसको अभी चालू है इसको अगर एसे कर देंगे तो बंद हो जाएगा बैटरी का कनेक्शन सूँसर पुरा कर जाएगा तो इसको नीचे रखना है नीचे रखनाएं Wear चालू हो जाता है बैटरी के connection जो डोबल बैटरी लगता है 24 वोल्ट का है ठिक है 12 ज्यां डोनों मिला कर 24वॉल्ट हो जाता है और इसका में honest इथर दिया रहता है 9 आ इसका बैटरी का जो भी है करेंट उसी उसे जाता घर फ्यूज ऊढ़ गया तो नहीं जाएगा जलिए इसको गिरा देते हैं उसके इधर आते हैं जो हो गिया इससाइड का है हुड्रोलिक टंकी राइट साइन में जो रहता है हुड्रोलिक टंकी है और लेफ्ट साइड वाला जो आपको दिखाया ओडी जल टंकी रहता है हटरोलिक टंकी भी 210 लिटर का है और डीजल टंकी भी 210 लिटर का है ठीक है उसके बाद हगया एसी का बाटला हो गया है क्गे यह मोटर हो गया इधर इसी का फेन बेल्ट भी दिया हुआ है है शा अमने दीख रहा है उसके बाद इसी को कई गियर पंप होलता है कोई फिटली पंप होगया है यह पूरा दिजल் पंप हो धी है एक्सेलेटर का वाइर है पना यहां से इसका एक्सेलेटर बढ़ा घटा सकते ह्येँ इसको खोल करके ठीक है और इसमें डीजल ओजल जो भी बढ़ाना है तो यहां से बढ़ा सकते हैं डीजल ठीक है यह अपने से करने से सही नहीं रहता है मेकेनिक को बुलाना ही सही रहता है देखिए इसके बादे जो हो गया डीजल फिल्टर हो गया अबर यह वाटर सप्रेट और हो गया डिक निकालने के लिए यहां से निकलता है यहां से और यह लोसे दोने से यह निकलता है इसका फ्यूल पम्प जो है इधर दिये हुआ है इसका जो फूल पॉम्प है ठीक है इसका बाद इसका जो है अंदर सेल्फ दिया हुआ है जो दिख रहा है सेल्फ है यह जो है इसका सेल्फ हो गया उसके बाद जो है इसका इंजिन वाइल इसी में से डालते हैं और इंजिन वाइल का गेज दो है इधर ही यहीं पर दिया हुआ है इंजिन वाइल का गेज जो है यहीं इंजिन वाइल का गेज है और इसमें इंजिन वाइल टोटल पॉंद्र लिटर लगता है 14 लिटर चेंपर में और 1 लिटर इंजिन वाइल फिल्टर में लगता है इसका एर फिल्टर जो है इसमें है एर फिल्टर का एढकन है इसके अंदर एर फिल्टर है और इधर जो है हड्रोली का लेबल देखने वाला इधर है हड्रोलिक मिनिमम इसके बीच में रहना चाहिए पूरा इसके लेबल में रहना चाहिए और इसका हड्रोलिक आयर निकालने वला है तीनो इसको खोलेंगे उसके बाद अंदर दबाने पर हड्रोलिक आयर निकलता है देखिए यह जो उस सैड बताया था हड्रोलिक अपना इस्टेरिंग सेलेंडर है ठीक है और अपने यह जो ट्रस्मिशन दिखाया था देखिए यह ट्रस्मिशन हो गया अंदर यह चकर प्लेट के पीछे ट्रस्मिशन ही है और यह आपर ट्रस्मिशन फिल्टर है ट्रस्मिश पढ़ता है 30 लीटर इसमें पढ़ता है तो देखिए उसले भी बताया था और बीटिश साइड भी देखिए हो लाता है एक में 25 लिटर आता है और एक में 25 लिटर आता है दोनों का मिला कर 50 लिटर गेर हो इलाता है तो दोस्तो हमारे ख्याल से आप सब देखी लिए होंगे और जानी गए होंगे इसका कौन सा पास्ट क्या है और कितना आयल लगता है सब के बारे में आप सभी को जनकारी होई गया होगा अगर आप सभी को कोई भी तकलीफ हो या दिकत हो तो आप से कमेंट मैं पुछ सकते हैं में वेजी जी Specifically दूँगा अगर वीडियो अच्छी लग है तो वीडियो को लाइक किजिए और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए तो चलिए आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं फिर से कोई अगले वीडियो में आज के लिए बस इतना ही बाइबाइब